गाइस क्या कर रहे हैं, अगर आप खाली हैं तो थोड़ा हम JavaScript के क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। वैसे तो ये 100% ऑप्शनल है, लेकिन इससे अपना JavaScript का कॉन्सेप्ट थोड़ा रिवाइज हो जाएगा। अगर हम बात करें एक इंटरव्यू क्वेश्चन का तो पहले में आता है इवेंट लूप, इसके बिना तो काम खत्म नहीं होगा। इवेंट लूप से एक ना एक क्वेश्चन रहते ही रहता है। तो अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन का तो आप यहाँ पे देखिए, अभी मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, आप तो थक चुके होंगे इसका आंसर देते देते, लेकिन एक बार ट्राई करिए इसका आंसर क्या रहेगा अगर मैं इसको एंटर हिट करूँगा तो। और वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं मैं एंटर हिट कर रहा हूँ और आप देखिए 23541। इसका रीज़न क्या है, इसको मैं थोड़ा जूम आउट करता हूँ। अब ये वही कोड है जो हम थोड़ी देर पहले देख रहे थे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे सिंक प्लस असिंक का मिक्सचर है, राइट। तो यहाँ पे जो असिंक्रोनस कोड है कौन सा है, ये अपना असिंक्रोनस है और ये असिंक्रोनस है। बाकी console.log console.log दोनों सिंक्रोनस है। अब let's say अपने पास ये बॉक्स है जिसको आप बोल सकते हो कॉल स्टैक, और यहाँ पे हमारे पास एक बॉक्स है जिसको हम बोलते हैं कॉल बैक क्यू। इसको मैं बोल रहा हूँ कॉल बैक क्यू, ठीक है। और ES6 के बाद से एक और है बॉक्स जिसको आप बोलोगे जॉब क्यू, ठीक है। अब यहाँ पे क्या अपना इवेंट लूप है, इसको आप बोल सकते हो इवेंट लूप। और जो अपना मेन है वो मिसिंग है, कौन है, JavaScript. JavaScript का काम क्या है, जो कोड इस पे दोगे कॉल स्टैक पे वो रन कर देगा। और एक चीज़ और भूल रहे हैं, web API। So web API क्या है, जैसे कि आपका सेट टाइम आउट है, जो भी ब्राउज़र आपको एक्स्ट्रा चीज़ देता है ताकि आप रन कर पाओ, जैसे सेट टाइम आउट हो गया, सेट इंटरवल, जो सेशन है, विंडोज़ लोकल स्टोरेज है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब कैसा है कि आपका सेट टाइम आउट इस पर आया, ठीक है, और फिर सेट टाइम आउट किसका पार्ट है, वेब API। Web API बोला कि ठीक है मैं इसको संभालूंगा, मैं रुकूंगा 0 मिली सेकेंड के लिए, जब भी होगा उसके बाद मैं इसको प्रोसेस कर दूंगा, ठीक है। तो जब ये सेट टाइम आउट इस पर आया तो कॉल स्टैक ने वेब API को भेज दिया। वेब API बोला ठीक है मैं इसका ख्याल रखूँगा। जैसे मिली सेकेंड 0 मिली सेकेंड खत्म हुआ, इसने console.log जो है ये फंक्शन, ये जो फंक्शन है, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक जो भी हम फर्स्ट पैरामीटर पास कर रहे हैं वो किसके अंदर चला गया, इसके अंदर चला गया। सो यहाँ पे आ गया console.log 1, ठीक है, इसके अंदर चला गया, राइट। उसके बाद क्या आया, console.log 2, तो इस पे आया और ये प्रिंट हो गया, तो अपना आउटपुट क्या आया, 2, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, अभी तक ये वेट कर रहा है, राइट, कॉल बैक क्यू के अंदर ही अपना वेट कर रहा है जो भी सेट टाइम आउट का फर्स्ट पैरामीटर था या जो भी हमने पास किया था। अभी नेक्स्ट क्या आएगा, न्यू प्रॉमिस, ठीक है। न्यू प्रॉमिस इसमें आया उठ के और ये कंप्लीट उठ के आएगा, ये कंप्लीट न्यू प्रॉमिस उठ के आया। अभी एग्जीक्यूट होगा यहाँ पे कॉल स्टैक में, तो इसके अंदर हम क्या पास कर रहे हैं, एक फंक्शन, ठीक है। तो ये फंक्शन क्या होगा, रन होगा यहाँ पे। जब रन होगा तो इसके अंदर क्या 3 प्रिंट कर रहे हैं, तो क्या पहला आउटपुट क्या आएगा, 3। उसके बाद क्या देख रहे हो आप, प्रॉमिस में क्या पास करते हो, रिजॉल्व और रिजेक्ट दो, तो आपने यहाँ पे रिजॉल्व पास किया है तो रिजॉल्व रन होगा। ये रन होगा तो क्या होगा, इसके बाद then block, right, इसका टाइम आएगा। तो ये then block जो है ये क्या रन होगा, सिंक्रोनस रन होगा। और इसके अंदर जो then block के अंदर जो पार्ट है ये किस में पुश हो जाएगा, वो पुश हो जाएगा आपका जॉब क्यू में। यानी अब ये जो रन हो रहा है वो कौन सा रन हो रहा है, console.log 4, ठीक है, ये 4 यहाँ पे आ गया, राइट। इसके बाद क्या आया, ये काम खत्म इसका हो गया, ये कॉल स्टैक से बाहर आया। उसके बाद क्या होगा, 5 प्रिंट हुआ, सो 5 प्रिंट हुआ, ठीक है। ये तीनों, ये इतना खत्म, इसके नीचे कोई कोड नहीं है। अब क्या होगा, यहाँ पे अपने पास दो बॉक्स है, एक कॉल बैक क्यू है, एक जॉब क्यू है। कॉल बैक क्यू को आप क्या बोल सकते हो, आप इसको बोल सकते हो मैक्रो टास्क, इसको आप मैक्रो टास्क बोलते हो। और जॉब क्यू को भी कभी कभी आप माइक्रो टास्क बोलते हो, ठीक है। अब इन दोनों में से किसकी प्रायोरिटी हाई होती है, जॉब क्यू की प्रायोरिटी हाई होती है, ठीक है। इसकी प्रायोरिटी हाई है, इसकी लो है, सो लो और ये हाई है। तो जब इसकी हाई है तो ये कोड पहले निकलेगा और इसमें जाएगा, कॉल स्टैक में जाएगा। क्यों? क्योंकि इवेंट लूप ने चेक किया कि अब कोई कोड रन होने को नहीं है, काम खत्म हो गया, तो अब जो भी बॉक्स में से रखा है वो कॉल स्टैक में भेजेगा। इसीलिए जब ये माइक्रो टास्क यानी जॉब क्यू से बाहर कॉल स्टैक में आएगा तो कौन सा आ रहा है, अपना console.log 4, right. ये फंक्शन कंप्लीट रन होगा और आउटपुट क्या है, 4, ठीक है। इसके बाद क्या, अपना सेट टाइम आउट, और ये रिटर्न क्या करता है, कुछ नहीं, तो अनडिफाइन। जब आप रिटर्न नहीं करते हो तो क्या होता है, अनडिफाइन आता है, ठीक है। उसके बाद क्या, 1 कहाँ से आ रहा है, अब इसका काम खत्म हो गया, ठीक है। तो अब क्या, इसका काम बचा, क्योंकि इसकी प्रायोरिटी हाई थी तो पहले प्रोसेस हो गया, इसके बाद कॉल बैक क्यू। तो इसके अंदर क्या 1, राइट, ये पुश होगा, ये फंक्शन पुश होगा, यानी कि ये जो पार्ट है ये अब तक जो वेट कर रहा था ये पुश होगा, और ये जो 1 है यहाँ पे 1 आया। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे होता है। तो सेट टाइम आउट और प्रॉमिस, आपको आपने सुना होगा प्रॉमिस क्या है, ईगर है, आपने सुना होगा, राइट। तो ईगर है यानी इसकी प्रायोरिटी हाई है, और क्योंकि उसको अलग से हैंडल किया जाता है call back sorry job queue में। और सेट टाइम आउट और प्रॉमिस में कभी कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे आपको अब समझ में आ गया होगा कि किसकी प्रायोरिटी हाई है, राइट। इसलिए हमारा क्या हुआ, 2 3 5 4 और 1 आउटपुट आया। तो ये था इवेंट लूप के रिगार्डिंग क्वेश्चन। अब इसका कंक्लूजन क्या है, मैक्सिमम लोग कहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको ये लगता है कि प्रॉमिस, जो न्यू प्रॉमिस के अंदर आप ये पास कर रहे हो, राइट, ये चीज़, ये भी असिंक्रोनसली रन होता है। नहीं, ये then block के अंदर जो पास कर रहे हो वो असिंक्रोनसली रन होता है, इसके अंदर जो भी पास कर रहे हो वो सिंक्रोनस रन होता है, राइट। यानी कि यहाँ पे इसलिए हमने console.log 3 देखा, आउटपुट आ गया, राइट। 2 के बाद अगला क्या रन हुआ, ये। अगर ये भी असिंक्रोनस होता तो पहले क्या रन होता, 2 के बाद 5, नहीं, राइट, ऐसा नहीं हुआ। तो ये रन हुआ, इसके अंदर जो था वो रन हुआ, उसके बाद 3, उसके बाद ये, राइट। अब अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन रिलेटेड है कॉन्टेक्स्ट से, और अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। हम यूज़ कर रहे हैं स्ट्रिक्ट मोड, ये नॉर्मल मोड नहीं है, स्ट्रिक्ट मोड है। दो फंक्शन है, डेमो, इसके अंदर मैं console.log this कर रहा हूँ, और एक फंक्शन है कॉल डेमो, इसके अंदर मैं जो पैरामीटर पास कर रहा हूँ उसको कॉल कर रहा हूँ, यानी आपको पता है यहाँ पे मैं function as a reference pass कर रहा हूँ और उस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, ऑब्जेक्ट के ऊपर डेमो को असाइन किया, ठीक है, विद the same keyword, यानी डेमो किसको रेफर कर रहा है, डेमो एक की रहेगा और उसका वैल्यू क्या रहेगा, ये फंक्शन का रेफरेंस, ठीक है। तो इसका आउटपुट क्या आएगा आपको बताना है। मैं इस कॉल डेमो के अंदर पास कर रहा, ठीक है, क्या, ऑब्जेक्ट डॉट डेमो, तो इसका आउटपुट आपको पास करना है। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग बनाया गया, लेकिन इसका आउटपुट आप दे सकते हैं।
पॉज करके, और मैं अब इसको एंटर कर रहा। आप यहाँ पे देखिए क्या प्रिंट हो रहा है, अनडिफाइंड। इसका रीज़न क्या है, एक चीज़ तो क्लियर है। यहाँ पे देखिए, अगर मैं नॉर्मली इसको वापस प्रिंट करूँ, ठीक है, ये चीज़ हम जब स्ट्रिक्ट मोड यूज़ करते हैं, ठीक है, और अगर मैं डेमो को प्रिंट करूँ यहाँ पर, या सॉरी कॉल करूँ, तो अगर इस डेमो के अंदर this call हो रहा है तो किसको पॉइंट करेगा, this undefined, this point करेगा अनडिफाइंड को। लेकिन वही अगर नॉर्मल है, स्ट्रिक्ट मोड नहीं है, तो दिस किसको पॉइंट करेगा, विंडो को, राइट। ये दो चीज़ हमें पता है। अब हम अपना कोड फिर से देखते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या किया, इस फंक्शन को, ठीक है, यहाँ पर इस फंक्शन को मैंने ऑब्जेक्ट के अंदर असाइन किया। यानी आपको पता है ये जो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ इसका मीनिंग क्या है। जैसे कि मेरे पास वेर एक्स है, ठीक है, 3 है, मैं यहाँ पे क्या कर रहा, लेट न्यू OBJ, ठीक है, और अगर मैं ऐसे करता हूँ एक्स, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, न्यू OBJ के ऊपर मेरा एक्स वैल्यू की का नाम है, या फिर आप बोल सकते हो हाँ की का नाम है, और उसका वैल्यू किसको पॉइंट कर रहा है, 3। यानी मैंने यहाँ पे क्या बोला, जब मुझे की का नाम ही सेम चाहिए तो मैं क्या करता हूँ, आपको सिर्फ ऐसे पास कर देना रहता है। यानी कि ये शॉर्टकट तरीका है कि आप ऐसे लिख रहे हो, राइट। तो आपको पता है ES6 या न्यू JavaScript में आप ऐसे लिख सकते हो, जब लेफ्ट और राइट हैंड साइड का आइडेंटिफायर का नाम सेम है तो आप सिंपली ऐसे लिखते हो, उसका मतलब होता है कि आप एक्स के ऊपर वो वैल्यू असाइन कर रहे हो, राइट। सो बेसिकली मैं यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट नहीं बता रहा कि मैं दिस किसके रेफरेंस में कॉल कर रहा हूँ, यहाँ से मैं बता सकता हूँ। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कॉल, और यहाँ पे मैं पास कर दूँगा let's say OBJ, ठीक है। अब देखिए, अब मेरा दिस किसको रेफर कर रहा है, ऑब्जेक्ट को। कौन सा ऑब्जेक्ट को, ये OBJ जिसके अंदर डेमो है, राइट। तो इस तरह यूज स्ट्रिक्ट में आपने देखा कि किस दिस का वैल्यू क्या आता है। एक और कोड है, इसका आउटपुट बताना है। आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे स्ट्रिक्ट मोड यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे आप बोल सकते हो ग्लोबल जोन में या ग्लोबल स्कोप में दो वेरिएबल एक्स और वाई। मैं यहाँ पे एक फंक्शन, आपको इसको देख के फंक्शनल प्रोग्रामिंग का याद आ रहा होगा, राइट। इस फंक्शन को आप क्या करोगे, दो पैरामीटर पास कर रहे हो और वो क्या कर रहा है, वो अपने ही मेंबर को बना रहा है, यानी एक्स और वाई उसके अपने मेंबर रहेंगे, उसको डेटा असाइन कर रहा है। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, इसी फंक्शन के प्रोटोटाइप पे एक नया प्रॉपर्टी ऐड कर रहे हो सम, और उस सम एक फंक्शन रहेगा, वो क्या करेगा, इसके ऊपर इस ऑपरेशन का जो भी अपना मेंबर रहेगा उसको पॉइंट आउट कर रहे हो, यानी this dot x plus this dot y, और उसको ऐड कर रहे हो। और यहाँ पर क्या कर रहे हो, इसको कॉल कर रहे हो, ठीक है, न्यू ऑपरेशन, और इसमें आप दो पैरामीटर पास कर रहे हो 5 और 5, ठीक है। अब ये ऑप्स जो ऑब्जेक्ट बनेगा उसके ऊपर क्या रहेगा, एक्स और वाई रहेगा, ठीक है, यानी जो भी आप पास कर रहे हो इसके ऊपर रहना चाहिए। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ऑप्स डॉट सम, ठीक है, यानी ऑप्स के ऊपर जो भी है वो ऐड होगा। तो मैं यहाँ पे क्या ऐड कर रहा हूँ, एक्स और वाई, यानी ऑप्स के ऊपर एक्स और वाई ऐड होके मिलना चाहिए। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हो। यहाँ पे अगर मैं फंक्शन ऑप्स बना रहा हूँ या फिर नॉर्मल में कुछ भी, यहाँ पे कैपिटल लिखना पड़ता है आपको, क्योंकि आपको बताना पड़ता है कि ये आपका कंस्ट्रक्टर फंक्शन है। Let's say मैं यहाँ पे एक्स और वाई ले रहा, ठीक है, और मैं this dot a equal to x कर रहा, this dot y equal this dot b equal to y कर रहा, ठीक है, सिंपल है। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा, let's say var obj equal to new operation, ठीक है, और यहाँ पे मैं पास कर रहा 2, 3। अब obj अगर मैं देखूँ तो इसके ऊपर क्या मिलेगा मुझे, a और b मिलेगा, ठीक है। अगर क्या है कि मैं इसके ऊपर प्रोटोटाइप में, ऑपरेशन के प्रोटोटाइप में दो चीज़ ऐड कर रहा हूँ, सॉरी एक चीज़ ऐड कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो सम। ये क्या करता है, this dot x this dot y को ऐड करेगा, यानी बेसिकली यहाँ पे आप मान लो मेरा एक्स और वाई इसको ऐड करेगा, ठीक है। और फिर आप मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ऑप्स डॉट सम को कॉल कर रहा हूँ, तो इसका आउटपुट आपको बताना है, ठीक है। तो आप पॉज कर सकते हो और इसका आउटपुट बता सकते हो। मैं एंटर कर रहा हूँ और आप ये देखो यहाँ पे आउटपुट क्या आ रहा है, 4 आ रहा है, ठीक है। अब ये 4 क्यों आ रहा है, आना चाहिए था 10, राइट, 5 + 5। इसका रीज़न ये है, आप यहाँ पे सब चीज़ सही कर रहे हो, लेकिन जो सम है, राइट, यहाँ पे इस सम में आप क्या साइन कर रहे हो, एक एरो फंक्शन, और एरो फंक्शन में जो दिस है वो कैसे काम करता है, लेक्सिकली, राइट, यानी कि दिस का कोई अपना वैल्यू नहीं होता, दिस हमेशा किसको पॉइंट करता है, लेक्सिकल एनवायरनमेंट को। तो ये जो कोड रन हो रहा है कहाँ पे हो रहा है, ये हो रहा है ग्लोबल जोन में, राइट, या ग्लोबल स्कोप में, या ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट में। तो जो दिस किसको पॉइंट करेगा, ग्लोबल को, यानी विंडो को। इसीलिए विंडो में क्या है, एक्स और वाई है, यानी विंडो मतलब क्या, ग्लोबल में क्या है, एक्स और वाई है, इसीलिए आउटपुट क्या दे रहा है, 4, राइट। इसी को अगर मैं चेंज करूँ, ठीक है, ये चीज़, यानी इसको कायदे से this dot x किसको पॉइंट करना चाहिए था, आपका मकसद क्या था कि आप जो पैरामीटर पास कर रहे हो इसके अपने मेंबर्स को पॉइंट करना चाहिए था, एक्स और वाई, राइट। ऑपरेशन में जो भी आप this use कर रहे हो, ठीक है, यहाँ पे सॉरी प्रोटोटाइप पे इसके अपने मेंबर को पॉइंट करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं कर रहा। इसी चीज़ को अगर मैं चेंज कर दूँ, ठीक है, अब मैं यहाँ पे एरो फंक्शन की जगह ट्रेडिशनल फंक्शन यूज़ करूँ तो आप देख सकते हो आंसर 10 आ रहा है। इसका रीज़न क्या है, अब जो दिस किसको पॉइंट कर रहा है, ट्रेडिशनल या नॉर्मल फंक्शन के अंदर this point कर रहा है इस ऑपरेशन को, राइट, यानी इसका मेंबर कौन सा है, एक्स और वाई है, इसीलिए क्या हो रहा है, 10 आ रहा है। क्यों? क्योंकि आपने 5 + 5 भेजा था, तो इसके अपने मेंबर जैसे यहाँ पे ए और बी है, राइट, तो ए और बी मतलब ए प्लस बी करोगे तो 3 2 5 आएगा, यहाँ पे वही चीज़ हो रहा है, इसका अपने मेंबर क्या है, एक्स और वाई, तो इसीलिए यहाँ पे सही काम कर रहा है। तो आप देख सकते हो कि एक छोटी सी मिस्टेक से या फिर अगर आपको अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो आप इस चीज़ को समझ सकते हो, वरना ये एरर पकड़ में नहीं आती, राइट। तो मोस्टली इस तरह के क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। हम हमेशा यहाँ पे क्या कर रहे हैं, स्ट्रिक्ट मोड यूज़ कर रहे हैं।
और एक चीज़ ये भी देखने वाली बात है कि स्ट्रिक्ट मोड में भी दिस किसको पॉइंट कर रहा है, this point कर रहा है, सॉरी यहाँ पे नहीं, अगर मैं बात करूँ इसके प्रीवियस वाले एग्जाम्पल पे, ठीक है, यहाँ पे तो दिस किसको पॉइंट कर रहा है, this point कर रहा है हमारे ग्लोबल ऑब्जेक्ट को। सो डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट को लेके इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं जिसमें थोड़ी कन्फ्यूज़न हो सकती है। आप यहाँ पे एक और क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक फंक्शन है ऑपरेशन, इसके अंदर मैं पैरम पास कर रहा हूँ और ये रिटर्न कर रहा है एक ऑब्जेक्ट जिसके अंदर सम है और सम एक फंक्शन है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस यहाँ पे एज अ आर्क्स, मतलब आप देख रहे हो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ रेस्ट ऑपरेटर, ये मुझे क्या देगा, ये मुझे जो भी आप वैल्यू पास करोगे यहाँ पे एज ए एरे दे देगा, ठीक है। और मैं उसमें से ज़ीरोथ एलिमेंट उठा रहा हूँ प्लस जो भी मेरा पैरम है उसको ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको इसका आंसर देना कि क्या होगा। आप इसको पॉज कर सकते हो और मैं एंटर तब तक हिट करता हूँ। तो आप देख सकते हो आंसर जो है 0.2 आया। पहली चीज़ हमें क्या ध्यान में देखना है, या सॉरी ध्यान में रखना है कि दिस का, यानी अगर आप फंक्शन यूज़ कर रहे हो this arrow, उसका अपना आर्गूमेंट नहीं होता। ये कीवर्ड ये किसमें वैलिड होता है, ये होता है आपके नॉर्मल फंक्शन में। लेकिन अगर आप फिर भी यूज़ कर रहे हो तो ये किसको रेफर करेगा, इनक्लोजिंग स्कोप को, यानी ये कहाँ पे यूज़ हो रहा है, इस फंक्शन के अंदर। तो ये आर्गूमेंट्स किसको पॉइंट करेगा, इसके ये पैरम्स को पॉइंट करेगा। इसीलिए क्या हुआ, आपने यहाँ पे क्या पास किया था ऑपरेशन को 0.1, ठीक है। तो 0.1 पास किया आपने और फिर ये OP पे असाइन किया, यानी OP क्या होल्ड कर रहा है, एक ऑब्जेक्ट। OP के ऊपर आपने सम कॉल किया और आपने यहाँ पे क्या किया, 345 पास किया। यहाँ पे आर्गूमेंट्स आया, ठीक है। लेकिन आप क्या यूज़ कर रहे हो, आर्गूमेंट्स का 0 प्लस पैरम, यानी ये आर्गूमेंट्स किसको पॉइंट करेगा, जो भी आप पैरम पास कर रहे हो, तो यानी कि 0.1 प्लस यहाँ पे 0.1। इसको और समझने के लिए मैं यहाँ पर console.log कर रहा हूँ। अब आप देखिए ऑपरेशन के अंदर एक ऑब्जेक्ट, सेम चीज़ है सब चीज़, यहाँ पे आर्गूमेंट्स आ रहा है, args as a rest operator use कर रहा हूँ मैं, और मैं क्या कर रहा, आर्गूमेंट्स प्रिंट कर रहा और आर्गूमेंट्स का 0 उठा रहा। अब जैसा कि मैंने कहा कि एरो फंक्शन के अंदर आर्गूमेंट्स कुछ होता नहीं है, और अगर यूज़ कर रहे हो तो ये रेफर करता है इनक्लोजिंग, यानी जहाँ पे डिफाइन है, तो इसके अंदर डिफाइन है, तो इसका रेफर इसको ये पॉइंट करेगा आर्गूमेंट्स इसको। इसीलिए मैं अगर इसको एंटर हिट करूँगा तो ये देखिए ये जो आर्गूमेंट प्रिंट हुआ इसमें 0th index पे क्या है, यहाँ पे 0.1, तो 0.1 प्लस जो पैरम आप पास कर रहे हो, ये पैरम जो पास कर रहे हो, यानी आप यहाँ पे पास कर रहे हो, राइट, ये तो आप दोनों को ऐड कर रहे हो, इसलिए क्या हो रहा है 0.2, राइट। और अगर मैं इसको और भी प्रिंट करूँ आर्गूमेंट्स कॉमा पैरम, तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि दोनों सेम ही है। ये देखिए, राइट। तो 0.1 आर्गूमेंट्स का 0th index यानी 0.1 प्लस ये 0.1 जो आप यहाँ पे मैंने यहाँ पे प्रिंट किया और यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं। तो आपने देखा कि अगर आप एरो फंक्शन के अंदर आर्गूमेंट यूज़ कर रहे हो तो किसको पॉइंट करता है, इनक्लोजिंग स्कोप को, यानी जहाँ पे ये यूज़ हो रहा है। तो एक और एक क्वेश्चन है this keyword से रिलेटेड।